इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम category को क्रिएट और ऐड कर सकते हैं हमारी website के अंदर। अगर आपकी blogging website है या e-commerce website है तो इस टाइप की website के अंदर category का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जितनी भी ऑडियंस आपकी website पर आएंगी तो आपकी website उन्हें ईजी टू यूज़ होनी चाहिए, ईजी टू एक्सेबल होनी चाहिए। हर प्रोडक्ट के लिए, हर टॉपिक के लिए अलग category होनी चाहिए आपकी website के अंदर, ताकि वो जो भी चीज़ को आपकी website के अंदर एक्सेस करने आए हैं उन्हें वो ईजी टू यूज़ होनी चाहिए, तभी वो आपकी website पे ज़्यादा देर रुकेंगे। और अगर आपकी website वेल डिजाइन नहीं होंगी, वेल ऑर्गेनाइज नहीं होंगी, अगर आपकी website उन्हें समझ नहीं आती है तो आपकी website से बहुत ही जल्दी एग्जिट कर जाएंगे। और इससे होगा क्या, इससे आपकी website का बाउंस रेट बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाएगा। और अगर आपकी website का बाउंस रेट हाई हो जाता है तो आपकी website गूगल सर्च इंजन के अंदर रैंक नहीं करेंगी। जी हाँ, अगर आपकी website के ऊपर बाउंस रेट बढ़ जाता है तो गूगल सर्च इंजन में आपकी website रैंक नहीं करती है। तो इसलिए आपकी website वेल ऑर्गेनाइज्ड और वेल डिज़ाइन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि जितनी भी ऑडियंस आपकी website पे आएंगी तो उन्हें आपकी website क्लियरली समझ में आए और इजी टू एक्सेबल हो। तो इसलिए आपकी website के अंदर हर टॉपिक, हर प्रोडक्ट के लिए अलग category होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं आपको कुछ website के एग्जाम्पल भी बताता हूँ, कितने बड़ी बड़ी वेबसाइट्स category का यूज़ कर रही है अपनी website को वेल ऑर्गेनाइज रखने के लिए। तो देखिए, दुनिया की सबसे बड़ी e-commerce website है Amazon. इसके ऊपर भी सारे प्रोडक्ट्स category के हिसाब से ही डिज़ाइन किए हुए। तो देखिए, हम यहाँ पे तीन लाइंस के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके पास Amazon के प्रोडक्ट की category ओपन हो जाती है। तो देखिए, हर प्रोडक्ट के लिए अलग category है। अगर आपको कंप्यूटर चाहिए तो यहाँ पे कंप्यूटर्स के लिए अलग category है। इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम चाहिए तो उसके लिए अलग category है। अगर आपको मेंस फैशन चाहिए तो उसके लिए अलग category है। बॉयज़ फैशन चाहिए तो उसके लिए अलग category है। यहाँ पे जितनी भी ऑडियंस आएंगी तो उसे पता होगा कि उसे क्या चाहिए इस website से, तो वो डायरेक्टली इस category में आ सकता है और यहाँ से वो चूज़ कर सकता है उसे जो भी प्रोडक्ट चाहिए। तो देखा कितना सिंपल नेविगेशन है Amazon का, और ये क्रिएट किया जाता है category के थ्रू। अगर आपकी website मल्टी टॉपिक्स पे है या मल्टी प्रोडक्ट्स पे है तो आपको भी इस टाइप की category क्रिएट करना होगी आपकी website में, ताकि जितनी भी ऑडियंस आपकी website पर आएगी उसे हर प्रोडक्ट, हर टॉपिक के लिए एक अलग category मिले, जिससे वो आपकी website के ऊपर ज़्यादा टाइम स्पेंड करेगा और इससे आपकी website की रैंक भी बढ़ेंगी गूगल सर्च इंजन के अंदर। तो अब आपको समझ में आ गया category कितनी इंपॉर्टेंट है आपकी website के अंदर। तो अब हम चलते हैं और देखते हैं कि हम किस तरीके से category को क्रिएट कर सकते हैं और उसे ऐड कर सकते हैं अपनी website के अंदर। तो category को क्रिएट करने के लिए हमें सबसे पहले हमारे WordPress के dashboard के अंदर आना है। तो category क्रिएट करने के दो तरीके, एक तो आप पोस्ट के ऊपर आपके माउस को हॉवर करोगे तो यहाँ पे आपको categories का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ से आप category क्रिएट कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन है जहाँ पे आप पोस्ट क्रिएट करते हो, पोस्ट का dashboard जो होता है वहाँ से भी आप category को क्रिएट कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ से category को क्रिएट करके बताता हूँ। तो हम करते category पर क्लिक, तो ये हमारा category क्रिएट करने का dashboard ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले आपके category का नेम रखना होगा कि किस नेम से आप category को क्रिएट करना चाहते हो। तो यहाँ पे आपको राइट साइड में नज़र आ रहा होगा मेरे पास दो category है, एक डिजिटल मार्केटिंग और एक वेब डिजाइनिंग। अब यहाँ पे मैं एक नई category ऐड करके आपको दिखा देता हूँ, facebook ads.
उसके बाद इसी को आपको कॉपी करना है और स्लग में भी डाल देना है। स्लग क्या होता है, आपका यूआरएल होता है, जो यहाँ पर यूआरएल शो होता है ना ऊपर, इसी नाम से आपका यूआरएल शो होगा यूआरएल बार में, इसलिए यहाँ पे आपको उसी नाम को यहाँ पर दोबारा डालना है ताकि आपकी category गूगल सर्च में भी रैंक हो। उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ से आप पेरेंट category भी क्रिएट कर सकते हो, यानी कि category के अंदर category. पर हम यहाँ पे अभी कोई भी पेरेंट category क्रिएट नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट मेन category क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे नीचे आके आपको कर देना है Add new category. तो देखिए यहाँ पे राइट साइड में हमारा category सक्सेसफुली ऐड हो चुकी है। एक और category मैं आपको यहाँ पे ऐड करके दिखा देता हूँ, गूगल एनालिटिक्स, और इसी को मैं कॉपी करके स्लग में भी पेस्ट कर देता हूँ और नीचे आता हूँ और यहाँ पे कर देते Add new category. तो देखिए ये भी category हमारी यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो चुकी है। अब मैं आपको पोस्ट के dashboard में ले जाकर वहाँ पर बताता हूँ कि वहाँ से कैसे category को हम क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको आना होगा ऑल पोस्ट के ऊपर। ऑल पोस्ट के ऊपर आने के बाद हम यहाँ से एक पोस्ट को एडिट करते हैं। मैं इसे नए टैब में ओपन कर लेता हूँ। तो ये हमारा पोस्ट क्रिएट करने का dashboard ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए राइट साइड के मेन्यू में आपको यहाँ पे category का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास चार category अवेलेबल है बता रहा है। जो अभी हमने दो क्रिएट की थी, गूगल एनालिटिक्स और facebook ads, और पहले से ही दो हमारे पास ऑलरेडी थी। अगर आपको न्यू category क्रिएट करना है यहीं से तो आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। अब आप चाहते हो कि ये पोस्ट आपकी गूगल एनालिटिक्स की category में आए, तो यहाँ से आपको गूगल एनालिटिक्स को कर देना होगा सेलेक्ट, उसके बाद इस पोस्ट को कर देना है अपडेट। तो ये पोस्ट आपकी गूगल एनालिटिक्स की category में ऐड हो जाएंगी। अब हम इस पोस्ट को करते हैं व्यू। तो देखिए आपको इस पोस्ट के टाइटल के नीचे यहाँ पे गूगल एनालिटिक्स की category नज़र आ रही होंगी, यानी कि ये पोस्ट गूगल एनालिटिक्स के category के अंदर ऐड हो चुका है। अब ये category तो यहाँ पे शो हो रही है, पर ये Amazon के category का जो डिज़ाइन है उस टाइप से नज़र नहीं आ रही है। तो उसके लिए आपको आपके सारे categories को करना होगा आपके मेनू के अंदर ऐड, तभी आपको सारे category इस टाइप से नजर आएंगे आपकी website के अंदर। आपको कर देना होगा इन मेनूज के अंदर उसे ऐड। अभी category आपको सिर्फ यहाँ पर नजर आएंगी, पर हम उसे अभी मेनू के अंदर ऐड करेंगे तो सारी categories हमारी यहाँ पर शो होंगी Amazon की तरह। तो चलते और देखते हैं हम किस तरह से हम category को मेनू के अंदर ऐड करते हैं। तो उसके लिए आपको आना होगा appearance के अंदर। Appearance के अंदर आने के बाद यहाँ पे आपको menus का ऑप्शन मिलेगा, उस पर करना है क्लिक। तो यहाँ से आप मेनू को क्रिएट और उसके अंदर categories को ऐड कर सकते हो। अगर आपको न्यू मेनू क्रिएट करना है आपकी website के लिए तो ऊपर यहाँ पे आपको क्रिएट अ न्यू मेनू का बटन नजर आएगा। सिंपल इस पर क्लिक करके मेनू क्रिएट कर सकते हो। पर हमारे पास यहाँ पे ऑलरेडी एक मेन्यू है, तो हम इसी के अंदर इस category को ऐड करेंगे ताकि वो यहाँ पर शो हो, हमारी मेन मेनू के अंदर वो शो हो। तो उसके लिए क्या करना होगा, तो यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में ऑप्शन नजर आएंगे, आप किस चीज़ को इस मेनू के अंदर ऐड करना चाहते हो। तो मैंने यहाँ पे जितनी भी चीज़ें मेनू के अंदर ऐड की हुई है ये सारे पेजेस है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको लिखा नजर आ रहा होगा ये सारे पेजेस है।
तो यहाँ पे आप पेजेस ऐड कर सकते हो, पोस्ट ऐड कर सकते हो, कस्टम लिंक ऐड कर सकते हो और नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा categories का। तो हमें यहाँ पे category ऐड करना है इसी मेनू के अंदर, तो हमें यहाँ पे category पे करना होगा क्लिक। और देखिए यहाँ पे आपके पास दो category नज़र आ रही है, पर हमारे पास तो चार category है। तो चारों category शो करने के लिए आपको यहाँ पे व्यू ऑल करना होगा। तो देखिए हमारे पास चारों category यहाँ पे शो हो चुकी है। अब हम इन चारों को करते हैं सेलेक्ट और करते हैं ऐड टू मेन्यू। तो देखिए चारों categories हमारे इस मेनू के अंदर ऐड हो चुकी है। अब हमें सिंपली यहाँ पे इसे कर देना है सेव मेन्यू। तो ये चारों categories हमारे मेन मेन्यू के अंदर ऐड हो जाएंगे। अब जाते हैं हम हमारे होम पेज के ऊपर और इसे करते हैं रिफ्रेश और चेक करते हैं क्या वो category हमारे मेनूज के अंदर ऐड हुई है या नहीं। तो देखिए सक्सेसफुली वो category हमारे इस मेनू के अंदर ऐड हो चुकी है, पर आपको इस विंडो के अंदर वो क्लियरली नज़र नहीं आ रही। मैं इस website को इनकॉग्निटो विंडो में ओपन करता हूँ ताकि आपको क्लियरली ये मेन्यू नज़र आए। तो मैं यहाँ से कर देता हूँ इनकॉग्निटो विंडो ओपन और यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट। तो देखिए आप क्लियरली आपको वो categories यहाँ पे नज़र आएंगी। सक्सेसफुली वो हमारे मेनू के अंदर ऐड हो चुकी है। तो देखिए मेरे पास यहाँ पे एक ब्लॉग का पेज है और इस पेज के अंदर मेरे पास जितनी भी पोस्ट है यानी कि ब्लॉग पोस्ट है उन सारों को मैंने यहाँ पे कर दिया हूँ ऐड। और इसी तरह से मैं क्या करूँगा, फेसबुक एड, गूगल एनालिटिक्स और वेब डिजाइनिंग, इन तीनों को भी मैं कर देता हूँ डिजिटल मार्केटिंग के अंदर ऐड। यानी कि मेन हमारी category होंगी डिजिटल मार्केटिंग और उसके अंदर सब category होंगी फेसबुक एड, गूगल एनालिटिक्स और वेब डिजाइनिंग। उसके लिए आपको फिर से जाना होगा मेनू के dashboard पे और यहाँ पे आने के बाद देखिए ये हमारी डिजिटल मार्केटिंग की category है। अब इन फेसबुक एड्स, गूगल एनालिटिक्स, अब इन तीनों का हमें क्या करना है, डिजिटल मार्केटिंग की सब category बनानी है। तो इसे सिंपल आपको यहाँ पे ड्रॉप करके राइट साइड में हल्का सा ड्रैग करना है और छोड़ देना है। अब facebook ads हमारा बन चुका है डिजिटल मार्केटिंग की सब category. उसी तरह से हम तीनों को कर देते हैं, ये तीनों भी आप हमारे आ चुके हैं डिजिटल मार्केटिंग के अंदर। अब हम इसे कर देते हैं सेव मेन्यू। अब ये category आपको Amazon की तरह नजर आएंगी, जैसा कि Amazon म्यूजिक है। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे सब category ओपन हो चुकी है। तो इस तरह से category हमारी नजर आएंगी। तो फिर से आते हैं हम हमारी website के ऊपर और इस website को मैं कर देता हूँ रिफ्रेश। तो देखिए यहाँ पे आपको सिर्फ डिजिटल मार्केटिंग का ऑप्शन नजर आ रहा है, पर जैसे ही आप आपके माउस को डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर हावर करोगे तो वैसे ही आपके सामने सब category उसके नजर आएंगे, फेसबुक एड्स, गूगल एनालिटिक्स और वेब डिजाइनिंग, ये सब उसके सब category है। तो इस तरह से हम category को मेनू के अंदर ऐड करके उसके अंदर सब categories ऐड कर सकते हो और एक category के अंदर हम मल्टीपल categories को ऐड कर सकते हो, जैसा कि Amazon का है, एक category के अंदर मल्टीपल categories.
एक category के अंदर मल्टीपल categories. तो इस तरह से category को क्रिएट किया जाता है website के अंदर और उसे ऐड किया जाता है हमारी website के ऊपर। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो अगर आपका कोई क्वेश्चन या डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं उसका आंसर आपको तुरंत ही दे दूंगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना, क्योंकि हम इस चैनल पर web developing, digital marketing, Facebook ad से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं। तो अगर आपको ये फ्री में सीखना है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले ऐसे वीडियो में, तब तक के लिए।